हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सही होंगे। दोस्तों, CTET के EXAM DATE और सिटी जारी कर दी गई है। अब आप देख सकते हैं कि आपका एग्ज़ाम किस डेट पे और कहाँ पे होगा। तो चलिए हम देखते हैं किस तरह से देखेंगे। तो सबसे पहले हम ऑफिशियल साइट पे इसके आएंगे, CTET के। देख सकते हैं C T E T dot N I C dot in, यहाँ पे आएंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको लिंक मिलेगा लेटेस्ट न्यूज़ में। देख सकते हैं यहाँ पे view city, view centre city for CTET जनवरी 2024, इस पर आप क्लिक करेंगे। ठीक, जब इस पर क्लिक करेंगे, इसका लिंक आपको हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ से भी आप क्लिक कर लीजिएगा। तो view centre city for CTET जनवरी 2024, इस पर आपको क्लिक करना है। ठीक, उसके बाद देखेंगे तो यहाँ पे आपको application number, date of birth, यहाँ पे जो सिक्योरिटी पिन दिया गया है इसको डालने का ऑप्शन देगा। तो चलिए एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे हम डालते हैं। तो मेरा जो एप्लीकेशन नंबर है वो है two four one one double zero seven zero five zero one. ठीक, उसके बाद हम आपको डालना है यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ। दोस्तों यहाँ से डेट सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से हम अपना मंथ सेलेक्ट करेंगे, फिर यहाँ से हम ईयर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद जो कैप्चर कोड दिया इसको डाल के सबमिट करेंगे। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा देखिए दिखा रहा है यहाँ पे this is not the admit card, यानी ये एडमिट कार्ड नहीं है। ठीक, ये सिर्फ क्या है आपका advance information for allotment of centre city to the applicant, यानी एप्लीकेंट का सेंटर सिटी कौन सा है ये सिर्फ दिखाने के लिए इसे दिया गया है। और यहाँ पे देख सकते हैं अप्लाई फॉर पेपर टू के लिए हमने अप्लाई किया है। पेपर टू क्लास सिक्स से एट के लिए होता है। एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे लिखा हुआ है। अब नीचे और दिखाते हैं आपको। अब देखिए यहाँ पे राइट साइड में हमारा फ़ोटो दिया गया है और यहाँ पे पेपर का यहाँ पे सब सब्जेक्ट लिखा हुआ है। पेपर टू हमारा कौन सा है, सोशल साइंस है। उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ एग्जामिनेशन है कि कब हमारा एग्ज़ाम है, तो इक्कीस जनवरी 2024 को हमारा एग्ज़ाम है। और यहाँ पे सिग्नेचर पड़ा हुआ है। और यहाँ पे भी देखिए एग्ज़ाम सेंटर कहाँ पे दिया गया है, रायबरेली में दिखाया जा रहा है, जो कि हमारा होम डिस्ट्रिक्ट है। तो हमारे होम डिस्ट्रिक्ट में हमारा सेंटर मिला हुआ है। और यहाँ पे देखिए दिखा रहा this is not the admit card for the CTET January 2024, this is advance information for the allotment of centre city, यानी एडमिट कार्ड नहीं है। एडमिट कार्ड कब आएगा आपका, दो दिन पहले। देखिए दिखा रहा the admit card shall be issued two days before the examination date. जब आपकी एग्जाम है उसकी डेट, उसके दो दिन पहले आपको एडमिट कार्ड मिलेगा। तो पहले भी उसी तरह से होता था। और देखिए यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, no candidate would be allowed to the enter examination centre without admit card, बिना एडमिट कार्ड के अलाउ नहीं किया जाएगा। और एक क्या, इसके साथ में आपको एक वैलिड प्रूफ भी होना चाहिए, आईडी का प्रूफ। और दोस्तों यहाँ पे है कि बायोमेट्रिक अटेंडेंस भी मैंडेटरी है, तो वहाँ पे आपकी बायोमेट्रिक अटेंडेंस भी होने वाली है।
बस इतना ही है। यहाँ पे अभी इसका कुछ है नहीं, जब एडमिट कार्ड आएगा तो एडमिट कार्ड प्रिंट आउट करने के लिए होगा, इसको प्रिंट आउट करने का कोई मतलब निकलता नहीं है। चलिए हम यहाँ से कर देते हैं लॉग आउट। तो आशा करते हैं अब आपको समझ में आया होगा किस तरह से हम इसे देखेंगे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से देख लीजिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जानकारी अच्छी लगी तो लाइक करिए और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। हम मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।